हेलो गाइस, आप लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में निकल कर आई हैं वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखेंगे। जो भी साथी चैनल पर नए हैं या पुराने व्यूअर्स हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप सभी लोगों को बिल्कुल सही और ऑथेंटिक अपडेट मिल सके। तो चलिए एक एक करके हम लोग सारी अपडेट को देख लेते हैं। सबसे पहली जो अपडेट है वह है कोरोना वायरस, जो आपको पता है कि तीसरी लहर उसकी आ चुकी है और ओमिक्रोन के नाम से। लेकिन इसमें जो है एक राहत भरी खबर जो है निकल कर आई है कि कोविड अस्पतालों के नब्बे प्रतिशत मरीज जो हैं वो खतरे से बाहर हैं। और इसमें यह बताया जा रहा है कि वही लोग जो हैं इसमें ज़्यादा गंभीर हैं जो दूसरी बीमारियों से जो पीड़ित हैं, ठीक है, यानी कि वो एक्चुअली में जो ओमिक्रोन है उससे वो नहीं गंभीर हैं, उनको अगर पहले से कोई और बीमारी है तो वही लोग गंभीर हैं। बाकी यहाँ पर लिखा भी गया कि कोरोना वायरस से कोई गंभीर नहीं हो रहा है, यानी कि जो तीसरी लहर में जो लोग इसमें पॉजिटिव पाए जा रहे हैं वो लोग अपना होम आइसोलेशन में ही वो सही हो जा रहे हैं। यहाँ पर लिखा है कि लोहिया संस्थान के कोविड अस्पताल के प्रभारी डॉक्टर श्रीकेश सिंह बताते हैं कि इस बार कोरोना वायरस की वजह से कोई भी मरीज गंभीर नहीं हो रहा है। यहाँ भर्ती बत्तीस संक्रमित में छह महिलाएं हैं। अन्य मरीज लीवर, दिल व गुर्दे की बीमारियों के साथ कोविड संक्रमित हैं। हर किसी मरीज को ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ रही है, लोग सतर्कता बरतें, ठीक है। तो ये बात तो बिल्कुल सही है कि देखो इसकी जो थर्ड वेव है वो बढ़ बहुत तेजी से रही है, बट ये जो है ज़्यादा खतरनाक नहीं है। ये जो है आए दिन जो है डॉक्टर लोग बताते रहते हैं, लेकिन सभी लोगों को बिल्कुल सावधानी पूर्वक रहना क्योंकि केस जो है बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। बस यही कि कुछ राहत प्रदान करने वाले, यानी जो लोग एकदम भयभीत हैं उनको भयभीत नहीं होना है, बस सावधानी बरतनी है आप सभी लोगों को, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हो कोरोना की तीसरी लहर पहली व दूसरी के मुकाबले कम घातक है। इस बार अस्पतालों में ऑक्सीजन की मारामारी नहीं है। पीजीआई, केजीएमयू, लोहिया संस्थान व कमांड अस्पताल समेत दूसरे कोविड अस्पतालों में भर्ती अधिकांश मरीज डायबिटीज, दिल, गुर्दा, लीवर व कैंसर जैसी गंभीर बीमारियों से पीड़ित हैं। ये चीज यहां पर बताया गया है कि लोग, जो लोग भर्ती हैं अस्पतालों में वो पहले से ही, चाहे वो डायबिटीज हो, दिल की बीमारी हो, गुर्दा, लीवर, कैंसर कुछ भी हो, तभी वो भर्ती हैं। बाकी जिनको सिर्फ और सिर्फ ओमिक्रोन हो रहा है या कोरोना की तीसरी लहर के वो चपेट में आ रहे हैं तो वो लोग अपने घर पे आइसोलेट होकर अपने आप को सही कर ले रहे हैं, उनको भर्ती होने की कोई जरूरत नहीं है। अब बात करते हैं वहीं पर अगली अपडेट। अगली अपडेट जो आई है यहां पर आप देख सकते हो RRB NTPC. RRB NTPC का जो रिजल्ट है बहुत सारे जोन के चौदह जनवरी को, कुछ सारे जोन के पंद्रह जनवरी को आए हुए हैं, ठीक है। ऐसे में उसको लेकर के धांधली की शिकायत जो की गई है और कल पूरा दिन जो है ट्विटर पर इसको लेकर चला गया, साथ ही साथ पीएम से भी शिकायत की गई है। क्या है अपडेट देखते हैं। रेलवे भर्ती बोर्ड की non technical popular category NTPC परीक्षा का परिणाम घोषित होने के साथ ही इसको लेकर शिकायतें शुरू हो गई हैं। अभ्यर्थियों ने परिणाम में गड़बड़ी का आरोप लगाया है। रिजल्ट को लेकर युवा मंच की ओर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र भेजकर गड़बड़ी की शिकायत की गई है। युवा मंच की तरफ से भेजे शिकायती पत्र में चयन प्रक्रिया में भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगाए गए हैं। आरआरबी ने दो हज़ार उन्नीस में उक्त भर्ती के लिए पैंतीस हजार पदों पर चयन प्रक्रिया शुरू करने के लिए जारी नोटिफिकेशन में सीबीटी वन और सीबीटी टू दो चरणों में बीस और आठ गुना अभ्यर्थियों को क्वालिफाई किया जाना था। कई कैटेगरी में तेरह भर्तियां शामिल की गई हैं। युवा मंच के संयोजक राजेश सचान का कहना है कि नोटिफिकेशन के अनुसार सीबीटी वन में महज स्क्रीनिंग परीक्षा होगी, इसके अंक मुख्य परीक्षा में नहीं जोड़े जाएंगे। जोन के अनुसार कुल पदों के 20 गुना अभ्यर्थियों को क्वालिफाई कराया जाना था, जबकि आरआरबी ने विभिन्न स्लॉट में पदों की संख्या को आधार मानकर अलग अलग हर स्लॉट के लोगों को उनके पद अभ्यर्थियों को क्वालिफाई करवाया। इससे यह हुआ कि उच्च मेरिट वाले अभ्यर्थी सभी स्लॉट में चयनित हो गए। गड़बड़ यह हुई कि अभ्यर्थी की एक बड़ी संख्या से सभी स्लॉट में अधिक हो गई और परीक्षा में क्वालिफाई करने वाले अभ्यर्थियों की वास्तविक संख्या 20 गुना के बजाय महज 4-5 गुना हो गई। ये चीज़ यहाँ पर बताया गया है और ये चीज़ सही भी है। हम लोगों ने भी देखा कि अगर जितने भी लेवल थे, अगर कोई बच्चा चौरानवे परसेंट नंबर पा रहा है और पहले लेवल को अगर उसने पास कर लिया तो उसको सारे लेवल में पास कर दिया गया। इसका मतलब जिस पोस्ट के लिए यहाँ पर छः सात छात्रों को जो है सेलेक्ट होना था, वहां पर एक ही छात्र ने छह सात स्लॉट फुल कर दिया। तो ये गड़बड़ी हुई है, इसको लेकर के जो है पीएम से जो है पीएम को पत्र लिखा गया है। साथ ही साथ मैं बता दूं, जिन लोगों ने सीबीटी टू के लिए क्वालिफाई किया है उन सभी की जो परीक्षा है वो चौदह से अट्ठाईस फरवरी के बीच में होगी, जिसके बारे में मैंने कल ही सूचना दे दी थी कि चौदह से अट्ठाईस फरवरी के सॉरी चौदह से अट्ठारह फरवरी के बीच में पेपर करवाया जाएगा। चलिए तो बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगली अपडेट, अगली अपडेट जो ये है कि प्रदेश के सभी शैक्षणिक संस्थान जो है वो तेईस तारीख तक बंद रहेंगे। इसमें इसके बारे में भी हम लोगों ने कल शाम को वीडियो बनाया था जब सीएम ऑफिस से ट्वीट आया था, ठीक है। आज जो है पेपर में आया है तो इसको भी बताना जरूरी था। लिखा है कि प्रदेश के सभी शैक्षणिक संस्थान तेईस जनवरी तक बंद रहेंगे। इस दौरान ऑनलाइन कक्षाएं चलती रहेंगी। इस संबंध में मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्र ने सभी प्रशासनिक, पुलिस एवं चिकित्सा अधिकारियों को निर्देश दिए हैं। प्रदेश में कोरोना मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए तय किया गया था कि सभी शैक्षणिक संस्थानों को सोलह जनवरी तक पूर्णतया बंद रखा जाए। इस दौरान शैक्षिक संस्थानों द्वारा ऑनलाइन कक्षाएं चलाने का निर्देश दिया गया। रविवार को स्थिति की समीक्षा के बाद मुख्य सचिव ने शैक्षणिक संस्थानों को तेईस जनवरी तक बंद रखने का निर्देश दिया है। यह भी कहा है कि ऑनलाइन कक्षाएं पहले की तरह चलती रहेंगी। ये चीज आप देख सकते हो। साथ ही साथ पॉलिटेक्निक की जो विषम सेमेस्टर की जो परीक्षाएं हैं वो भी अब टल चुकी हैं और पंद्रह मार्च को परीक्षाएं होंगी। तो बहुत सारी यूनिवर्सिटीज की परीक्षाएं टल रही हैं, शैक्षिक संस्थान बंद हो रहे हैं। ऐसे में जो सभी छात्र हैं वो सभी लोग मांग कर रहे हैं कि UPTET और PCS मेंस की जो परीक्षा है उसको भी टाल दिया जाए। आप यहाँ पर देख सकते हो, आज ही के न्यूज़पेपर में एक अपडेट आई है कि अभ्यर्थी भयभीत, परीक्षा टालने की मांग जो है वो तेज। कोरोना संक्रमण का प्रकोप बढ़ता जा रहा है। पीड़ितों में वो प्रतियोगी छात्र भी शामिल हैं जिनकी आने वाले दिनों में परीक्षाएं हैं। सूबे में तेईस जनवरी को यूपीटीटी व अट्ठाईस जनवरी से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की PCS दो हज़ार इक्कीस मेंस होनी है। परीक्षा से पहले दोनों परीक्षाओं के सैकड़ों अभ्यर्थी कोरोना संक्रमित हो गए हैं। इस बारे में मैंने कल भी आप सभी लोगों को अवगत कराया था कि जो परीक्षा देने जा रहे हैं UPTET और PCS मेंस के छात्र वो ऑलरेडी संक्रमित हो गए और मेरे पास भी बहुत सारे छात्रों के मैसेज आ रहे हैं कि सर मैं जो हूँ होम आइसोलेशन पर हूँ और मैं ऑलरेडी संक्रमित हो चुका हूँ और मेरा भी पेपर है। ऐसे में हजारों छात्र होंगे, ठीक है, पूरे उत्तर प्रदेश में जो UPTET की परीक्षा में जाएंगे तो स्थिति जो है काफी ज्यादा भयावह हो सकती है। इसलिए इस परीक्षा को स्थगित करने को लेकर के सीएम को जो है मेल भी किया जा रहा है छात्रों के द्वारा कि इसको स्थगित किया जाए तकरीबन एक से डेढ़ महीना, यानी कि जब तक स्थिति साफ ना हो जाए तब तक इसको स्थगित किया जाए।
इसी कारण कोरोना से भयभीत अभ्यर्थी दोनों परीक्षाओं को टालने की मांग कर रहे हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को ईमेल के जरिए सामूहिक पत्र भेजे जा रहे हैं। इसके साथ ट्विटर पर अभियान छेड़ा है। लोक सेवा आयोग ने PCS 2021 के तहत छह सौ अठहत्तर पदों की निकाली, की भर्ती निकाली है। रिक्तियों के सापेक्ष सात हजार छह सौ अट्ठासी अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा के लिए सफल हुए हैं। मुख्य परीक्षा प्रयागराज, लखनऊ व गाजियाबाद में अट्ठाईस से इकतीस जनवरी तक दो सत्रों में आयोजित होनी है। कुछ दिनों में अभ्यर्थियों का प्रवेश पत्र जारी होना है। इसके पहले अभ्यर्थी कोरोना संक्रमित होने लगे हैं। डीएलएड अध्यक्ष विनोद पटेल का कहना है कि उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा में 20 लाख से अधिक अभ्यर्थी शामिल होंगे। उक्त परीक्षा में शामिल होने वाले काफी अभ्यर्थी कोरोना से संक्रमित हैं। यही कारण है कि इंटरनेट मीडिया में चलाए जा रहे अभियान में 80% अभ्यर्थी परीक्षा टालने की मांग कर रहे हैं। सरकार को सबकी मंशा व सुविधा को देखते हुए उचित कदम उठाने होंगे। तो आप लोग यहां पर देख सकते हो कि स्थिति वाकई में बहुत ज्यादा खराब है, ये कहने वाली बात नहीं है। मैं आप सभी लोगों को बता दूं कि बहुत सारे छात्र कोरोना पॉजिटिव है और इस बात की सच्चाई है, क्योंकि उन्होंने मुझे भी पर्सनल मैसेज किया, चाहे वो व्हाट्सअप हो, चाहे फिर इंस्टाग्राम हो, चाहे टेलीग्राम पर हो, सब जगह पर उनके मैसेज आ रहे हैं कि सर मैं भी कोरोना पॉजिटिव हूं, अगर मैं नहीं जाऊंगा तो मेरा पेपर छूट जाएगा और अगर हम जाएंगे तो फिर सभी को जो है दिक्कत हो सकती है। तो इसलिए जो है बहुत सारे छात्र परेशान हैं इसके बारे में। चलिए वहीं पर हम बात करते हैं PCS मेंस को लेकर के, यहां पर भी वही अपडेट आई है और UPTET को लेकर के भी वही अपडेट है जो हमने अभी अभी आगे देखा है, PCS मेंस को लेकर के भी वही अपडेट है। तो विभिन्न पेपर में जो है ये अपडेट आई है, यानी कि आज की डेट में PCS मेंस और UPTET की परीक्षा को टालने के लिए एक मुहिम छेड़ दी गई है, सिर्फ इसलिए कि छात्र सुरक्षित रहें। समझ में आ गई बात? तो देख सकते हो आप लोग सब जगह पर यही लिखा है। और एक अपडेट जो सबसे ज्यादा पेपर में आई है वो Rrb NTPC को लेकर के आई है। आप लोग देख रहे हो कि हर एक पेपर में ये चीजें दी गई हैं। वहीं पर अब महाविद्यालयों में होंगे ऑनलाइन प्रवेश। इलाहाबाद विश्वविद्यालय तेईस जनवरी तक बंद किए जाने के बाद संगठक कॉलेजों ने लिया निर्णय कि अब जो भी प्रवेश होगा वो ऑनलाइन प्रवेश होगा। ठीक है, आप लोग यहां पर देख सकते हैं। सभी लोग वीडियो को यार लाइक कर दिया करो, आप लोगों को अगर अपडेट अच्छी लगती है, ठीक है, सारी अपडेट आपको एक वीडियो में मिल जाती है, जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट आती है तो लाइक कर दिया करो और कमेंट कर दिया करो, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दिया करो। मेरी भी उम्मीद है आप ही लोगों से, आप लोग सपोर्ट करेंगे चैनल को तो बड़ा अच्छा लगेगा। ठीक है, अब बात करते हैं वहीं पर श्रम कार्ड को लेकर के। ठीक है, तो प्लीज एक बार शेयर कर दिया करिए आप लोग अपने ग्रुप में इस वीडियो को। ठीक है, अब श्रम कार्ड को लेकर के एक अपडेट आई है कि 16 लाख युवाओं ने ई shram portal पर कराया पंजीकरण। श्रमिकों की मदद के लिए e shram portal पर पंजीकरण कराया जा रहा है। पंजीकृत श्रमिकों को 5 लाख तक मुफ्त इलाज और 2 लाख का बीमा होगा। लखनऊ में संभावित 16 लाख श्रमिकों में 14 जनवरी तक चौदह लाख बासठ हजार तीन सौ छियालीस लाख श्रमिकों ने पंजीकरण कराया है। प्रदेश में यहां पर आप देख सकते हो, प्रदेश में जो है सात करोड़ अट्ठासी लाख नवासी हजार एक सौ चौंसठ और देश में बाईस करोड़ सत्ताईस लाख अड़तालीस हजार छह सौ दस असंगठित क्षेत्र में काम करने वालों ने e shram portal पर पंजीयन कराया है। लखनऊ के सहायक श्रमायुक्त यशवंत कुमार ने बताया कि लखनऊ के हर ब्लॉक में पंजीयन कराया जा रहा है। कोई भी जिसकी आय एक लाख अस्सी हजार रुपये वार्षिक से कम है वह पंजीयन करा सकता है। तीन एकड़ में कम जमीन वाला किसान भी पंजीकृत हो सकता है। श्रम विभाग की वेबसाइट पर जाकर खुद भी पंजीकरण जो है वो करा सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हो कहाँ से कितने लोग जो है पंजीयन करवाए हैं, किस किस क्षेत्र में कराए हैं, ये सारी चीज़ें आप लोग देख सकते हो। हालांकि इस पे जो पाँच सौ और एक हज़ार रुपये मिलने वाले थे वो तो आचार संहिता लगते ही पता नहीं कहाँ गुम हो गया, उस पर कोई अपडेट आ नहीं रही है। आप लोग पूछ भी बहुत ज़्यादा रहे हो, लेकिन उसके लिए जब अपडेट मिलेगी तभी हम आपको बता पाएंगे। अभी ऐसी कोई अपडेट है नहीं। दरअसल जिन लोगों को अभी नहीं मिली है पहली किस्त, उन लोगों की जांच हो रही है, अभी उनके डॉक्यूमेंट्स की जांच होगी, आप लोगों ने जो फॉर्म भरा है वो जांच होगी कि क्या सही है क्या नहीं सही है, उसके बाद में आप सभी को पैसे दिए जाएंगे। चलिए, तो इतनी सारी आज की अपडेट थी मॉर्निंग अपडेट में। अगर आप सभी लोगों को अच्छी लगी हो अपडेट तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।